Hello everyone, welcome back to the channel success stories. तो गाइस, अभी रिसेंटली की न्यूज़ यह है कि sana khan और ayubsheikh के बीच कुछ गड़बड़ हो गया है। उनकी जो फ्रेंडशिप है वो थोड़ी सी टूटती हुई नज़र आ रही है। और अभी sana khan ने लाइव आकर कुछ चीज़ों को सामने रखा है कि उनको ayubsheikh की कुछ बातें बुरी लगी जो उन्होंने लाइव में आकर बोली। ठीक है, इससे पहले ayubsheikh ने लाइव में आकर कुछ चीज़ों को रखा था जिसके ऊपर ही sana khan ने रिएक्ट किया था। तो अभी मैं यहाँ पे जो भी स्टोरी बताती हूँ ये वन साइडेड स्टोरी है, यानी कि sana khan ने अभी लाइव आके ये सब चीज़ें सामने रखी है। जब तक ayubsheikh live नहीं आके या फिर वीडियो नहीं बनाते तब तक हम दूसरे साइड की स्टोरी नहीं जान पाएंगे। तो फ़िलहाल मैं जानती हूँ, बताती हूँ कि जो sana khan की साइड है वो उनके मन में क्या है और उनको क्या चीज़ों का बुरा लगा। तो हुआ क्या कि जो sana khan ayubsheikh को बहुत सपोर्ट कर रही थी sairasattani और ayubsheikh की फ़ाइट में, वो sana khan ही थी जो चाहती थी कि ayubsheikh और sairasattani एक हो जाए और उन्होंने ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों कोशिश किया था, लेकिन इसके चलते उनकी sairasattani से भी दुश्मनी हो गई थी, लेकिन उन्होंने ayubsheikh को सपोर्ट करना नहीं छोड़ा। अब बीच में जब ईद आई, रमज़ान आया, ये सब चीज़ों में के बाद ayubsheikh का उनके साथ लाइव आना कम हो गया। और जब किसी ने ayubsheikh से ये सब चीज़ों का सवाल किया कि आप उनके साथ लाइव क्यों नहीं आते हैं, तो उन्होंने वो चीज़ें सोशल मीडिया पर रखी कि जो sana khan और इमरान है वो थोड़े हाइपर लोग हैं, इसलिए मैं उनके साथ लाइव आना पसंद नहीं करता हूँ। ठीक है, ये बातें रखी है sana khan ने अपने, मतलब अपना एक पक्ष क्लियर रखा है। ठीक है, मैं आपको बार-बार यहाँ पे बता देना चाहती हूँ कि ये जो साइड है ये sana khan की साइड है। जब तक ayubsheikh अपनी साइड को क्लियर नहीं करते तब तक हम कुछ नहीं बता सकते कि कौन सही है और कौन गलत। ठीक है, फिर जो ayubsheikh ने है वो लाइव में आकर बोला कि उन, उनको सिर्फ एक ही इंसान ने सपोर्ट किया था जो जिन्होंने उनकी मतलब वो जमानत करवाई या फिर क्या बोलते हैं, जामीनदार, जामीन बोलते हैं, मुझे तो इतना पता भी नहीं है। उन्होंने उनको पैसा दिया और उनकी जामीन करवाई। तो sana khan को इस बात का बुरा लग गया और उन्होंने लाइव में आकर ये सब चीज़ें बोली कि आप मतलब उन्होंने कभी भी sana khan और इमरान का नाम नहीं लिया क्योंकि जब उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है। और दूसरी एक बात है जो ayubsheikh का पक्ष उन्होंने रखा था कि ayubsheikh को उनके बारे में क्या बुरा लगा कि जो sana khan है वो हमेशा ये बोलती है कि उनको mariamsheikh की वजह से फेम मिला है, mariamsheikh की वजह से ही वो फेमस हुई है। तो ये चीज़ें ayubsheikh को बुरी लगी कि ayubsheikh का कहना है कि जो sana khan ने बताया लाइव में कि ayubsheikh का कहना है कि जब वो लाइव में नहीं आती थी उससे पहले उनके 400-500 सब्सक्राइबर थे, लेकिन जब से वो उनके साथ लाइव में बैठने लगे तब से उनके सब्सक्राइबर और उनका फेम बढ़ने लगा। तो आपको ayubsheikh का भी नाम लेना चाहिए था, ayubsheikh का ये कहना है। ठीक है, ये बात sana khan ने रखी, यानी कि sana khan को तो ayubsheikh की ये बात बुरी लगी कि उनको सपोर्ट नहीं, किसी ने नहीं किया है। उन्होंने यानी कि उनका कहना था कि Ayub sheikh को सारी चीज़ें सामने रखनी चाहिए थी कि उन्होंने सपोर्ट किया। और Ayub sheikh को ये सब चीज़ें बुरी लगी कि sana khan और इमरान ने सारा क्रेडिट mariam sheikh को दे दिया, जबकि उनका कहना है कि लोग उन्हें Ayub sheikh की वजह से जानने लगे। अभी आगे मैटर क्या है वो पूरा तो हमें तभी पता चलेगा जब Ayub sheikh भी लाइव में आकर बात करेंगे या फिर इस सब चीज़ों को रखेंगे। फ़िलहाल तो Ayub sheikh चुप्पी बांधे हुए हैं, उन्होंने इस बारे में कुछ भी बात नहीं किया, लेकिन उनका sana khan और इमरान के साथ लाइव में जुड़ना काफ़ी टाइम से बंद था और वो उनके साथ किसी भी रील्स में या फिर कहीं पे भी नज़र नहीं आ रहे थे। तो इसका रीज़न तो Ayub sheikh ही अच्छे से बता सकते हैं कि उनका क्या आ, मतलब ये रीज़न था कि वो उनसे थोड़ा दूरी बना के रखी थी और वो इन आगे इन बातों का रीज़न भी रखेंगे, तब तक के लिए हम वेट करते हैं। तो फ़िलहाल ये है कि sana khan ने तो फिर भी बोला है कि वो अभी भी उनको सपोर्ट करती है, लेकिन उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को रखा है कि Ayub sheikh झूठा है और हमने उनको सपोर्ट किया, हम पछताते हैं उनकी वजह से उन्होंने saira sattani से भी दुश्मनी मोल ले ली थी, लेकिन ये सब चीज़ें छोटी-छोटी बातें उन्होंने रखी हैं। अभी जब तक दूसरा पक्ष यानी कि Ayub sheikh अपनी बातों को नहीं रखते तब तक हम ये नहीं बोल सकते कि क्या कौन सही है कौन गलत है। बातें छोटी-छोटी होती है, बस उनको आपको कैसे लेना है वो समझदारी के साथ आपको अगर लेना आ गया तो ये बड़े-बड़े मसले नहीं बनते हैं। आपका इस बारे में क्या कहना है कि क्या जो sana khan ने जो सच में सपोर्ट किया था और सीरियसली उन्होंने सच में सपोर्ट भी किया था कि क्यों जब Ayub sheikh का कोई भी साथ नहीं दे रहे थे तो वो लोग साथ में खड़े थे। अब ऑफ कैमरा क्या चलता है हमें पता नहीं, लेकिन जो ऑन कैमरा हमने जो देखा वो यही था कि उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया और sana khan ने लोगों की गालियाँ भी सुनी बहुत ज़्यादा, क्योंकि उस टाइम पे जो saira sattani की फ़ैन फॉलोइंग है बहुत स्ट्रॉन्ग थी और कोई भी saira sattani के अगेंस्ट बात करने को तैयार नहीं था और Ayub sheikh के सपोर्ट में कोई भी खड़ा नहीं था। तो वो एक sana khan और इमरान ही थे जो उनके सपोर्ट में वीडियो बना रहे थे, लोगों की गालियाँ सुन रहे थे और उन्होंने ही Ayub sheikh को mariam sheikh की भी बात करवाई और कुलसुम की भी बात करवाई। ये सब चीज़ें उन्होंने ही सामने रखी और तब जाके जो मरियम, जो mariam sheikh ने भी sana khan की वजह से Ayub sheikh से बातें की, उनको तसल्ली दी और sana khan ने बहुत सारी पब्लिक में ये चीज़ें सामने रखी कि वो इंसान सच्चा है, सही है, उसको परेशान किया जा रहा है, जिसकी वजह से एक सिंपैथी लोगों की Ayub sheikh के लिए भी बन चुकी थी। तो ये सब चीज़ें हैं, मैटर है, आगे देखते हैं इस मैटर में क्या रुख आता है, ये तभी बता पाएंगे जब Ayub sheikh live आएंगे या फिर कोई वो रिप्लाई करते हैं। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.